नाव, नेक्स्ट टोपिक फॉम दिशाप्टर इस साइन कन्वेंशन्स ओफ वर्क एड हीट टोपिक महत्वाज साहे, हाँ टोपिक का महत्वाज साहे? तर तुम्हाला नियूमरीकल विच्छाला जातो, कधी-कधी तुम्हाला वर्क पंदी लिला असता नी हीट पंदी लिला असते मग क्वशन आसा है कि ते वर्क आनी हीट कधी-कधी ऐज टीज वेल्यू गहेचासाथ कि मग का ही वर्या वर्यस आप्लेला,प्लससा मैं प्लससा साहे का मैं इस् माममम का सीquez जober संऑ हीट कारदा आप्ला जगेचै की वैल्यू पॉजटिव उज़ंग हेची, मती वैल्यू अपन गेसकाBen कनाना,श्यों पॉजटिव शवेची हेची तेचा साथी तुम्हाला ही साइन कन्वेंशन मा इतियासना गर जाहे यह साइन कन्वेंशन आहे वर्क साथ यानी हीट साथी नौ फॉस्ट हीट आधा हीट पॉजिटिव कर दीगेचे बगा हीट इस एपसोप बाई एकदम सिंपल है जर एकखादी इस पीट का यह करते है हीट उससर अपसोप करते हीट topics by system system ने hit काई कि लिए apsop कि लिए तयवा तुम्हाला क्यों का सहा है positive ज़ए अन्यचा कम्पेटल ओपटेट करा कि suppose ही system माससस अशाली energy आता काई करते release करते when system release energy towards surrounding then Q is taken as negative बगड़ना फिस system सवाता मादली energy बाहर टाकते मझे system चेनरजी का होते कमी होते हैं, कमी होते हैं मैंजे साइन के देश है, निगेटिव साइन देश है, ठीक है? Now, Q is taken as negative, W, work positive का देखे हैं सा, work negative का देखे हैं सा, W is taken as positive, when work is done on the system by the surrounding, ठीक है? सबोज मैं एक system दाखोते हैं, अन्या ठीकने एक piston आखे, ठीक है? जर पिश्टन टॉप साइड ने, बॉटम साइड ला चाल ला है, अब मैंजे आपन ग्यास लागाए करतो है, कॉम्प्रेस करतो है, work is done on the system, आपन तेला compress करतो है, मैंजे work होतो कोन वरती है? पिश्टन दाउंसाइड ला चाल ला है, मैंजे system वरती वर्क होते है, पन वर्क करता है? surrounding work करता है, करन surrounding कड़ों ते piston दाउंसाइड ला चाल ला है, यह जर तक है, की system वर्क होते है, पन ते work कोन करता है? surrounding side ने, when work is done on the system by the surrounding, then W is taken as positive and vice versa for W negative, समझा आता हाँ पिशटन खाली नहीं जल ला है, हाँ पिश्टन वर्क हें ला जल ला है, हाँ ग्याश था thereby piston धेас ध dedicल है, ग्यास पिश्टन ाधीक ते मैंजे work हां तो ग्यास करता है, ग्यास वर्क करता है मैजे system work करते है, When work is done by the system on the surrounding, then this W is taken as negative. बगा या वीडियो चा दिस्क्रिप्शन बॉक्स मदे मी तुमाला काई PDF फाइल प्रोवाइड के लिए लिए लिंक पर तुमाला या टाइप चे बरेश्चे नुमरिकल सा पढ़ दिल कि ये CT ला पन वीचार लेगे लिए ठीके? अधा पुर्जड अभी का वन बहुया, the most important topic from this chapter, हाँ हाँ होट टोपीगा है जोर ती बरेश्दा कोशन वीचार लेगे ले, that is first law of thermodynamics. अपला statement सा वीचार नहीं कराया सा है, तुमाला कोशन वीचार लेगे लेगे, which of the following is mathematical equation of first law of thermodynamics, option A, B, C, D. the correct option is, delta U is equal to Q plus W, now in this equation, this delta U is change in internal energy, that Q is heat and W is the work. अधा, हे जे mathematical equation हाँ है first law of thermodynamics, ते हे अपले लाँ मोडिफाय कराया से वेगे लेगे प्रोसे साथी, तुमाला महाँ है ती क्या अपले लेगे प्रोसेस कोटला है, isothermal process, adiabatic process, isochoric process, and isobaric process, या second सा मिनिंग माला सांग इतला ह एकदा, रिकाल करा, adiabatic process का है से, कि जाचा महाँ है आपन Q का है तो, 0 गे तो, isochoric मादे volume constant आस तो, delta V 0 गे तो, isobaric process मादे pressure constant आस तो, delta P आपन 0 गे तो, ठीके, अणि याचा मादे राहला काया था, isothermal process, isothermal process मादे temperature constant आस तो, महनुन internal energy constant आस तो, अणि internal energy constant आस तो, delta U 0 अस तो, हे तो, तुम्हाला हाईती असल, तर तुम्ही ते फक्त, एपलाय करेचे या, first law of thermow वरती, ठीके, now the first law of thermow, delta U is equal to Q plus W, हे जा standard equation हे, हे फक्त आपने ला, modify करेचे, isothermal process हाथी, as you know, delta U is equal to 0 for isothermal process, मा अपलाय करेचे, delta U ची value जरुटा केचे या equation मादे, ठीके, मादे value जर to minus Q, मा तुम्हाला, MCQ का सा विचर लाय, what is the first law of thermodynamics for isothermal process, option ABCD, the correct option is Q is equal to minus W or W is equal to minus Q, हे पोइन लग्षाई ते ला, खुब जास्त समांत वाचे, ठीके, next is adiabatic process, for adiabatic process, the value of heat, that is Q is taken as 0, if we put Q is equal to 0 in the first law of thermow, what we get, delta is equal to W, करां Q ची value काहे जाले, 0, delta U is equal to, sorry, delta U is equal to W, कि मा एक्जमिन तुम्हाला, कंफूस करना साथी, मुद्दमोन, minus delta U is equal to minus W, द्योशोकते, दोगन सार्थ, एक असस्त नारे, next process is isochoric process, ठीके, ला, isochoric process, volume remain constant, volume constant मन्जा प्लालबगा, delta V 0 गे जाहे, as we know that, W is equal to minus PX in to delta V, हे जे का W ची value आहे, ती equation 1 मदे तुम्हें पूट करा, ठीके, that is first law of thermo, ही W ची value जाहे तुम्हें पूट करा, तुम्हाला, तुम्हाला, नहीं ही नहीं एक प्लालबगा, delta U is equal to Q minus PX in to delta V, as the process is isochoric, change in volume, that is delta V is taken as 0, if delta V is taken as 0, this total term become 0, therefore equation remain only delta U is equal to Q, इते अपन भी मेंचने के लाहे, त Now the next process is isobaric process, pressure constant असता, pressure इते confusion होता मूला अस, pressure constant असता महंजे, delta P0 असतो, अधा बगा तुम्हें गुंदरा नार कूटे, अपला standard W's equation, W is equal to minus PX in to delta V, now put the value of W in first equation, what we get, delta U is equal to QP minus PX in to delta V, बरेश मूला गया गरतात, इतल्या P ची value 0 ता कुंदेतात, आनि तुम्हाला option तसा लिला पन असतो, खूप मूला इते मिस्टेक करतात, लक्षा ठेवा, isobaric चार्द आहे, delta P0, तुम्हाला इते कुटे delta P दिसतो एका, delta P कुटे शने, या चार्द हे equation असस्ट हेवाईजे तुम्हाला, ठीके, धर्फूर, delta U is equal to QP minus PX into delta V, this is the mathematical equation of first law of thermodynamics for isobaric process, हाँ टोप खूपस इंपोर्टन आहे, लक्षाद गया मूला नो, ये चार्थी question कदा चितनक की विचारला, जाओ शक्तो हे, now, next topic is mathematical part is there, first, we'll study for, we'll study about enthalpy, बगा, enthalpy is equal to U plus PV, enthalpy मन जेका है सो, it is the sum of, बगा, mathematical equation में के definition आहे, it is the sum of internal energy of system and the energy arise due to pressure and volume, प्रेशर वोल्यूम ने जी एनर्जी में एते, क्या एनर्जी लो तुम्हे आड करा, कौन मादे, internal energy मादे, it is the sum of internal energy of system and energy arise due to pressure and volume, it is called as enthalpy, now, next topic is relationship between delta H and delta U for chemical reaction, तुम्हाला हे relation exam ला वीचला दाओ शक्तो है, which of the following is relation between delta H and delta U for chemical reaction, option A, B, C, T, तुम्हाला हे, देल्टा एनर्टी, इस एला equation, अजोर तुम्हाला हे चला जाओ जाओ शक्तो है, numericals, ठीके, इत्थे बरसा topic असा है जेच अजोर तुम्हाला नुम्हाला वीचार ले जाओ शकता है, ठीके, delta H is equal to delta U plus delta energy, delta H मन जे गा है, change in enthalpy, delta U is change in internal energy, delta N is change in number of moles, and R is gas constant, is absolute temperature, next formula is for work done, आता हम आपन मागिजे work done बाग इतले होता हो, that is pressure volume बाग, now this work done is for chemical reaction, आपन जस्कंसिदर के लिए एक reaction आपन जस्कंसिदर के लिए एक reaction है, जाचे इनिचल नुम्हाल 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 के लिए सार, आणी तेच्छा वापर करों आपन एक एक एक्वेशन मालग, W is equal to minus delta N RT, delta N मंजेगा है, change in number of moles, मा delta N काड़ा है तो, delta N काड़ना सेट तुम्हाल करेचा है, number of moles of product minus number of moles of reactant, number of moles count करूंगा, N2 minus N1 gives the value of delta N, W is equal to minus delta N into RT, next topic is enthalpy of sublimation, Simple formula है, यह तो आची पर तुम्हाल नुम्हाल नुम्हाल मिचला दाऊ शोकते है, कि मा रिलेशन सुधा वीचार लागेले, which of the following is correct relation, आसा question मिचला लागेला है, The standard relation है, कि change in enthalpy of sublimation is equal to change in enthalpy of fusion plus change in enthalpy of evaporation, बगणा साधी गोश्ट है, , एक अधा substance याधी fuse होते है, मांझे melt होते है, आणि melt होंतो कया होतो है, इवपरेट होते है, मांझे process पहला नुम्हाल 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 पन वीचला जाऊ शोकते है, नव नेक्स्स्ट वी इंपर्टन फर्मूलास आर देर ठीक है यह चार थे नीटला पन क्वेशन वी चलना गिलिला है ठीक है यह दोन फर्मूली आहे लग्षा टिवा नव फर्मूलास इस एंथलपी आफ व केमीकल रियक्शन तेला आपन हीट आफ रियक्षन महान सोब्त है आता हीँ शॉल कराए चेक है मैं तुम्हालां mc की सेरीज दिलिआ है त्या तुम्हि तुम्हि के एचछक चेक करा Reaction Enthalpy from Bond Enthalpy, तुम्हाला काई Bond Enthalpy जीले असाथ आणि त्याचा भपर करना तुम्हाला काड़ाई चाहसते Reaction Enthalpy, सिंपल फॉर्मुला है, Standard Change in Enthalpy of Reaction is equal to summation of Standard Enthalpy of Reactant Bond minus summation of Standard Enthalpy of Product Bond आता हा फॉर्मला पक्त में वात्स होंगे लोगे, पर हाया implement कसा कर रहा है चाहिए तुम्हाला अपम प्रैक्टिस करायो लागे ले टेक्स्टूक मादे काई Numerical जीले तुम्हाला प्रैक्टिस करा, नीटला सुद्धा हा टोपिक महत्वाज है यानि सीटला सुद्धा इजर सब्सक्राइब लुक्विड मादे डेक्स्टला इन दाता है, पर्फेक्टली को लिए चैरल डेक्स्टू खर्ण महें पॉजिटिव का दिगेज और निगेटिव का दिगेज तुम्हान एक दि केमीकल रियक्शन दिलियाज थे सपोज तुम्हाला रियक्शन आशी दिलिया है I2 solid I2 gas आण ही रियक्शन ला अबजर कुरून सांगाएची कि अज़र के दिल्टा एक्शन जाएची कि या रियक्शन आशी रियक्शन आशी रियक्शन आशी देल्टा एक्शन आशी वाईटिया है मा तुम्हाला थे समझना घर जाए बगा काय सामधू है When there is a conversion from order state to disorder state then delta s value is taken as positive When disorder is converted to highly disorder again delta is taken as positive order सा disorder जाले, disorder सा highly disorder जाले, delta इस दोगए केस मादे positive जगाई साए and when highly disorder substance is converted into either disorder or order state बगा reverse है तो है आपन, highly disorder सा आतामी करतो है एक तर disorder कि मा order state इथुन तुम्हीं जाएस reverse एता, तेवा delta S कसा गहीं साए तुम्हाला negative जाए, तुम्ही right to left साले, delta S negative जाए, और left to right साले, delta S positive जाए एकदम simple है, मात्या और अरक नरकसा बगाना, तुम्हाला जीते सांगीत ले कि हा solid state जाए and solid सा काई जाले, gas, solid होता मझे होता, order state जाले, gas में जाले highly disorder, order सा highly disorder होता है तुम्हाला delta S कसा गहीं साए, positive, for such type of question, this topic is more important, ठीके now, हापन एक topic आहे, हापन M.C. के लिए विचरला जातो, बगा काय सांग तो एचा मधे, if delta S total is greater than 0 में तो positive आहे, if delta S is greater than 0, और we can say delta S is positive, then the process is spontaneous एचर तुम्हाला question विचरला जातो, now if delta S total is less than 0, और we can say, if delta S is negative, then the process is what, non-spontaneous process and is that delta S value is 0, तो तुम्हाला असा में एंशन कराया है, कि the process is at equilibrium, ही तीगे point मात वचा है, now the next topic, it's a Gibbs energy, ठीके, Gibbs energy, G is equal to H minus T S, G is the Gibbs energy, H is enthalpy and T is the temperature, S is entropy, now change in Gibbs energy is given by the formula, delta G is equal to delta H minus T into delta S, delta G मनजे का है, change in Gibbs energy, delta H, change in enthalpy, T is temperature, delta S is change in entropy, याँ एक्वेशन सा यूस करूं, तुम्हाला तेचर तुम्हाला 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 जातो, तुम्हाला तुम्हाला जातो है, ठीके, now the delta G, that is change in Gibbs energy and spontaneity, हे तुम्हाला महाला है तुम्हाला जातो है, if delta G value is less than 0, then the process is spontaneous, delta G is less than 0, it means delta G is positive or negative, it is less than 0, it is negative, if delta G is greater than 0, means it is positive, if delta G is positive, then the process is non-spontaneous, ठीके, and if delta G is equal to 0, then the process is at equilibrium, तुम्हाला सुपोज देखा जातो, निउम्हाला जातो, तुम्हाला जातो, तुम्हाला जातो, आप्र जातो है, after that, last topic from this chapter is third log thermo, तो are the third log thermo का जातो, पर्फेक्ट्ली क्रिस्टलाइन असेल, मा तो जो perfectly order a cell, असेल, मा तो जो पर्फेक्ली मिली क्रिस्ट्लाइन सबस्टांस है कि जला मी कहां बोलत है perfectly ordered crystalline substance हाज perfectly ordered crystalline substance असेल तर तैची entropy मंझे S entropy ही 0 आसते at absolute zero temperature यह अच्छा बोलत है mcq वीचला दाऊचा होता है ठीक है पहलें दा statements what is statement for perfectly ordered crystalline substance the entropy is taken at zero at absolute zero temperature आणि यह अर तुम्हाला, mcq वीचला आऊचा दाउचा होता है S is equal to 0, T is equal to 0. या वीडियो और अंतर, मैं तुम्हाना नेक्स्ट वीडियो अवेलेबल करूं देना रहे, दाट इस चाप्टर इलेट्रोकेमेस्ट्री.